हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल किरकेट एक्सपर्ट में दोस्तो पाकिस्तानी टीम तीन T20i और दो टेस्ट मुकावले खेलने के लिए बंगला देश में पहुच चुकी है और सीरीज का आगाज 19 नौंबर को सेरे बंगलाई स्टेडियम धाका में पहला T20i मुकावला खेलने के साथ सुरू करने वाली है तो आज के इस वीडियो में हम इस पहले T20i की पूरी कबरेज ले आये हैं बात करेंगे दोनों टीमों की कनफर्म प्लेंग 11 के साथ साथ सेरे बंगलाई स्टेडियम की पूरी पिछ रिपोर्ट के बारे में हिस्ट्री के बारे में और इसके अलावा दोनों टीमों के महत्वोर फैक्ट्स को देखते हुए प्लेयर टू प्लेयर मार्किंग करेंगे कौन सी टीम किस जगा पर ज़्यादा बहतर और कौन सी टीम कहां पर थोड़ी कम जोड दिख रही है किसकी विनिंग के चांस सबसे जादे है और वीडियो के अंत्वे बनाएंगे एक बहतरीन डेम 11 टीम भी जिससे कि अगर आप फैंटेसी लीग में रिटूची रखते हैं तो वहां से आपको हेल्प मिल सके टीम बनाने में और आप बहतर प्रदर्शन करके फैंटेसी लीग से मनोरंजन के साथ साथ काफी अच्छा खासा पैसा अर्ण कर सकें तो कहीं भी स्किप किये बिना वीडियो को अंत तक जरूर बने रहेगा और चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल जरूर दबा लीजिए क्योंकि क्रिकेट संबंधी सारी छोटी वड़ी अपडेट मि प्रू करते हैं और उस क्रम में सबसे पहले दोनों टीमों की प्लेइंग 11 पर नजय डालेंगे उसके बाद प्लेयर टू प्लेयर मार्किंग करेंगे कि कौन सी टीम ज्यादा मजबूत दिख रही है तो दोस्तों पाकिस्तानी टीम में जहां वर्ल्ड कप के बाद मुहमद ह अफीज और आसी फली जैसे खिलाडियों को रिष्ट दिया गया है तो उनकी प्रोवेबल प्लेइंग 11 बाबराजम कैप्टन मुहमद रिजवान विकेट कीपर और इसके बाद फखर जमान हैदर अली सोयब मलीक एफ्तेखार अहमत की वापसी हुई है इसके बाद इमाद वसीम, नमबर आठ पर सादाब खान और क्योंकि एक आसान मुकाबला दिख रहा है जबकि बंगलादेश टीम में कई सारे बैतरीन खिलाडी नहीं है तो यहाँ पर पाकिस्तानी गेदबाजी कुछ अपने नए प्रतिवासाली गेदबाजों के साथ जा सकती है तो नमबर पर मुहम्मद वसीम जूनियर, नमबर दस पर साहिन साफ रीदी और नमबर 11 पर सहनवाज धानी खेलते नजर आ सकते हैं वहाँ दोस्तों हम बात करें होश्ट टीम बंगला देश की तो यहाँ पर भी कई सारे चेंजेज हुए हैं और लिटन दास मुस्तक्विकुर रहीम और उनके सबसे बड़े खिलाडी साकीबल हसन की अनुपस्तिती में ये टीम कुछ कमजोड दिख रही है और देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि नए खिलाडी किस परकार से पाकिस्तान जैसी मजबूर टीम के खिलाब परफॉमेंस कर पाते हैं फिलहाल जो उनकी प्लेइंग 11 बन रही है तो बंगला देश के लिए मुहमर नईम ओपनिंग करेंगे इसके बाद उनका साथ देने के लिए दूसरे ओपनर के रूप में यासीर अली चोधरी या सैफ हसन में से कोई ये का सकते हैं नमर तीन पर नजमुल हुसैन संतो जो मोश्टली टिस्ट मैचेज और कुछ ODI में खेलते नजर आते हैं T20 में वापसी हुई है नमर चार पर उनके कैप्टन महमद उल्लार नमर पांच पर आलाउंडर अफीप हुसैन नमर च्छे पर बिकेट कीपर बल्लेबाज नुरूल हसन नमर साथ पर समीम हुसैन नमर आट पर महदी हसन नमर नौ पर सौरिफुल इस्लाम या फिर नसू महमन में से कोई एक खेल सक दोस्तों आईए दोनों टीमों की प्लेयर टू प्लेयर मार्किंग करेंगे इसके बाद सेरे बंगला इस्टेडियम के कुछ रिपोर्ट देखेंगे कैसा खेलने वाली है पहले टी टूंटी आई के दोरान ये पिछ तो आईए बीडियो में पूरी तर से बने रही है तो दोस नजर आएगी दोस्तों निश्चित तोर पर पाकिस्तानी ओपनर्स काफी खतरनाक दिख रहे हैं और लगातार कंसिस्टेंटली परफॉमेंस करते आ रहे हैं वर्ल्ड कप में भी इनका रिकार्ट ओभराल सभी टीमों के ओपनर्स से ज़्यादा बहतर था और दोनों ही बल अमन नईम कुछ लंबे समय से खेलते जरूर आ रहे हैं लेकिन इनकी इनको इनकोंसिस्टेंसी बंगलादेश के लिए हैड़क रहती है हलाकि एक बार सेट होने के बाद 20 के बाद इनको हाफ सेंचुरी बनाने का कनवर्जन रेट काफी सांदार है और एक बार सेट होने के बड़े आराम से 60-70 का स्कोर कर जाते हैं लेकिन देखना बेहत दिल्चस्प होगा पाकिस्तान जैसी सांदार गेदबाजी अटेक और बंगलादेश जैसी स्लो पीचेश पर इनका परफॉमेंस कैसा रहने वाला है वहीं दूसरे ओपनर की बात करे तो यासीर अली चोधरी डोमेंस्टिक क्रिकेट में ठीक ठाक परदर्सन करते आये हैं लेकिन अभी भी ये इंटरनेशनल क्रिकेट में उनका अपना चाप छोड़ना पाकी है तो मिडिल आर्डर की बात करें तो जहां पर बंगलादेश के लिए नजमुल्ला हुसैन, सान्तो, मुहमदुल्ला, तो वहीं पाकिस्तान के लिए फखर जमान के बाद हैदर अली जो हाड़ हीटर है इसके बाद आलाउंडर सोईब मलीक और इफ्तेखार अहमद नजर आ रहे हैं तो निश्ची तोर पर यहां भी पाकिस्तानी टीम काफी बहतर नजर आ रही है और फखर जमान जो लास्ट मै काबले में सांदार फिप्टी करके टच में आ गये हैं तो हाड हीटिंग बल्लेबाज हैदर अली भी काफी बहतरीन प्रदर्सन करते हैं वहीं बात करें हम इफ्तेखार अहमद और सोईब मलीक तो अहम मौकवे पर सांदार प्रदर्सन काफी लंबे समय से करते आ रहे हैं तो है बंगला देश के लिए थोड़ी बहुत जो उमीद दिख रही है उनके कैप्टन महमद उल्ला की तरफ से दिख रही है हलाकि नजमुल हुसेन सांदू भी टिक्निकली साउंड प्लेयर हैं और ये बढ़िया कर सकते हैं लेकिन अफिप हुसेन और नरुल हसन काफी कु निश्चित तोर पर यहां पर साकीब अलहसन एक बड़ा फैक्टर सावित हो सकते थे और अगर प्लेयर एंग 11 का हिस्सा रहते तो निश्चित तोर पर बंगला देशी टीम यहां पर चैलेंज पेस कर सकती थी पाकिस्तान के खिलाब क्योंकि साकीब की मदद से ही बंगला इसके पास नहीं है तो इन चार आलाउंडर में आप देखे तो यहां पर केवल महमद उल्ला ही ऐसा नाम नजर आ रहा है जो थोड़ी बहुत बहुत बेहतरी काम कर सकते हैं तो वही हम बात करें पाकिस्तानी टीम के लिए तो पाकिस्तान में सोईब मलिक, इप्तिखार अह इमाद वसीम और सादाप खान सभी जरूरत पढ़ने पर बढ़िया काम करते आये हैं हालाकि इप्तिखार अहमद कुछ समय से टीम से बाहर जरूर चल लहे हैं लेकिन वहीं हम बात करें सोईब मलिक जिन्होंने टी ट्वंटी में मातरा ठारे गेदो में फिप्टी लगा के साहल का मचाया था टी ट्वंटी वर्ल्ड कप में तो वहीं लाश्ट मुकाबले में सेमी फाइनल में सादाप खान की सांदार चार बिकेट के साथ साथ इमाद वसीम की नपी तुली गेदबाजी और पावर हिटिंग की वज़ह से पाकिस्तानी टीम यहाँ पर भी मजबू देश के लिए कुछ ज्यादा तर चेंज नहीं है रेगुलर गेदबाजी से मुस्तफिजुर रहमान तस्कीन अहमद सौरफुल इसलाम मेहदी हसन तो यह गेदबाज भी काफी लंबे समय से ठीक ठाक काम करते नजर आ रहे हैं निश्चित तोर पर यहाँ भी साकिप की कमी खल रही है जो इस्टार गेदबाज और इस्टार बल्लेबाज हैं दोनों छेत्रों में काफी सांदार काम करते आए हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम एक हद तक थोड़ा सा चैलेंजिंग देख भी सकें बंगलादेश गेदबाजी की तो बाकी जगहों पर काफी कमजोर नज मेदारी समझनी होगी और इस क्रम में मुहमद नईम, मुहमद उल्ला, महदी हसन और मुस्तफिजुर रहमान जैसे खिलाडियों को सांदार करके देना होगा दोस्तों पिछ रिपोर्ट की यहाँ पर बात करें तो सेरे बंगलाई स्टेडियम की पिछ धीमी होती है और धीम मुकाबलों में 28 बार पहले बैटिंग करते हुए 26 बार बाद में बैटिंग करते हुए टीम जीती है आप देख सकते हैं यह पूरा रिपोर्ट कार्ड है और बात करें अगर आप फैंटेसी किर्केट खेलते हैं तो आप इस तीम के साथ जा सकते हैं अगले वीडियो तक द सकते हैं इसकी इंसार्ट लेकि वीडियो पूरा देखने के लिए